बिलियमसन धवन की शतकिय साझेदारी से हाइदराबाद जीता, राजस्थान को 9 विकेट से हराया। IPL के चौथे मैच में Sunriders हाइदराबाद ने राजस्थान रॉयल्स को 9 विकेट से हराया। शिखर धवन सतहतर और केन बिलियमसन 36 रन बनाकर नॉट आउट रहे। दोनों के बीच दूसरे विकेट के लिए 120 रनों की साझेदारी हुई। हाइदराबाद का एक मात्र विकेट रिधिमान साहा के रूप में गिरा, वे 5 रन पर जैदेव उनादकट की गेंद पर बेन लाफलन को कैच दे बैठे। इससे पहले राजस्थान की टीम 20 ओव में 9 विकेट पर 125 रन ही बना पाई। संज्यू सैमसन ने सबसे ज्यादा 49 रन बनाए। हाइदराबाद की तरफ से शाकेबल हसन और सिध्धार्थ कॉल ने दो रिन दो विकेट लिए। हाइदराबाद ने टॉस जीत कर गेंद बाजी का फैसला किया था। IPL में अपना पहला मैच खेल रहे राजस्थान के उपन डी शॉट केवल 4 रन बनाकर ही रन आउट हो गए। उनके बाद कप्तान अजिनके रहाने भी 13 रन बनाकर सिध्धार्थ कॉल की गेंद पर राशिद खान को कैच दे बैठे। देविड बॉनर पर बैन के बाद हाइदराबाद की कमान केंग विलियमसन के हाथों में है। उधर स्टीव स्मित के लीग से बाहर होने के बाद अजिनके रहाने राजस्थान के कप्तान है। यूसुफ पठान इस टूर्नामेंट में 150 मैच खेल रहे हैं। हाइदराबाद की टीम अपने होम ग्राउंड इससे पहले राजीव गांधी स्टेडियम में 30 मुकाबले खेले जिसमें से 20 में जीत हासल की।